वेल्कम फैंड्स, यह वाचिंग सरल इंग्लिस गुरूप, a step towards इंग्लिस वर्ड, और हमारे साथ सीखे, बहुत ही आसान तरहिए इंग्लिस, फैंड्स, आप अपने नोट्बूद, पेंट कॉपी निकाल करके तयार हिए, और आज हम पढ़ेंगे हमारे जो नए लेशन्स हो किन सब्जेट के साथ हमें SESIS का यूज़ करना होता है और किस सब्जेट के साथ कब हम SESIS का यूज़ नहीं करते हैं, तो हमने वो डिटेल से सारे वीडियो देखे हैं, किस तरह से वो पढ़ते हैं, कब हम SESIS लगाते हैं, डस नोट लगाते हैं, दो नोट लगाते हैं, फ मिक्स सेंटेस के साथ, मिक्स सेट के साथ, तो हमारे जो प्रजेंट इंडिफेंट के टेंस होंगे, उड़ी सेंटेस को हम करेंगे, इसके लिए आप सबसे पहले, जो हमने पिछले वीडियो पढ़े हैं, हमने इजेमार के सेंटेस पढ़े हैं, जो हमारे सिंपल प्रजेंट ह और हमने जो अभी पढ़ा है SESIS, main verb, do not, does not से बनने वारे sentences यह भी friends हमारे simple present है और इनी के sentences आज आपको mixed group से मिलने वाले हैं जो होंगे तो सबसे पहले आप देख लिजी हमने जो पढ़ा है हमारा main verb से बनने वाला जो SESIS लगने वाला हमारा sentences था जब हमारे subject singular होते हैं जब हमारा subject एक वचन होता है तब ही हमने देखा कि हम SESIS लगाते हैं और does not से negative बनाते हैं dust का यूज करते हैं और आपने जो अगला segment देखा था अगला part देखा था उसमें हमने देखा था कि कब हम verb में SESIS नहीं लगाते हैं तो चलिए हम इस तरह के mixed sentences एक साथ देखने की सुबात करते हैं कि काई से हमारे sentences होंगे equation के साथ में आपको पहचानना होगा SESIS लगाना है और equation I और U एक साथ पहचानते भी करना है इसके लिए आप इजिमार से मनने वाले हैजियों से बनने वाले और SESIS जो हमारे sentences एक साथ revision करके रहें अपनी notebook आप सजया रहें और हम देखते हैं कि इस तरह के sentences हमारे कैसे होंगे किस तरह से हम sentence simple present में बना पाएंगे आप अपने notebook के साथ यह हमारे sentence होंगे यह सारे mix होंगे हमने जो sentences आपको लिए हैं वह इजिमार से बनने वाले से लेकर के केले से पका है वह कठल को पकाता नहीं है इसकी यह sentence इसमें हमें जो से बना होगा अगला sentence मेरे दादाजी बहुत देरे बाते करते हैं अब कोने में है इसका मतलब कोने में देखिए यह sentence हमारे से बनने वाले sentence है ऐसि कोई बात कि जारी है अगला सिंटेस है तुम कोले में बैठते हो या आप कोले बैठते हो इसका मतलब है वो कोले में बैछने का काम करता है पर थान देना है जो बजार कोन जाते हैं अगर रही है दे हैं इस तरह से आप पहचानेंगी वह जेब कत्रों से सावधान रहते हैं जो हैं बाजार जाते हैं वहाँ पर वो जेब कत्रों से सावधान रहते हैं तो हमें इस तरह से पहचानना है कि हमारे जो सेंटेस हैं किस तरह से हुगए जो बाजार जाते हैं तो जेब कत्रों से सावधान रहते ह हम इंके sentences के अनुवात करेंगे, negative, interrogative बनाएंगे, affirmative बनाएंगे, आप इन sentences को note करके रखिए, आके हम बढ़ते हैं, जब आप देखेंगे कि इनको एक-एक करके हमने किस तरह से translate किया है, आप अपने अपनों book के साथ में इन sentences को एक-एक मिलाते जाएगा, एक बार वीडियो क कि आदत बार-बार बोलते रहने से, practice करने से पढ़ जाएगी, तो आप इन sentences के साथ में तयार हैं, हम इनके negative, interrogative भी देखेंगे, आप इनको लिख करके तयार हैं, चलिए हम देखते हैं, कि इसका किस तरह से हमने आगे आपके लिए negative, interrogative translate करके रखा हैं, तो friends हमारी easy sentence है, हमने simple present के साथ में भी बनाया है, और हमारी जो sentence है, सबसे पहले आप इस जान देजे कि हमने mix करके sentence है, इसमें हमारी easy mark के sentence हो सकते हैं, do not, does not से बनने वाले sentences हैं, हमने सब पूरे एक साथ mix रखा है, तो पहला sentence है, thoughtful boys do not work hard, चुकि boys हैं, लड़के ज्यादा है, इसलिए do not का यूज करना है, do not work hard, when do, thoughtful boys work hard, कब करते हैं, मैं हमें पूछना है, when do, हमने पूछा है, कब करते हैं, तो आप तो इसी तरह के sentence हमने पहले भी बनाया है, jackroot of softkeeper is ripe, आप इलेक्षों से देखते चल रहे हैं, कि जो कठा है, वो पहले से पकाया है, वो पकाते हैं, वो चीज प bananas, हमने अगला sentence देखाता है, कि केले पकाता है, जो दुकानदा है, वो केले पकाता है, तो राइपें हमने अबर बहुता है, कच्छे फल पकाने के उसमें हमने राइपेंस लगाया है, does softkeeper ripen bananas, क्या softkeeper केले पकाता है, what does softkeeper ripen, दुकानदा क्या पकाता है, कुछ नहीं क्या मेरे दादा जी बहुत धीरे बाते करते हैं तौक में हमने एस लगा है दादा जी एकोचने माइडेंट फादर दस नोट टॉक नहीं करते हैं तो दस नोट टॉक एस हमने हटा लिए है उस्टमें ब्रिंग में अच्छे संदेश लाता है क्योंकर पुस्टमेंग्न के संदेश करते रहें और किसी प्रकार की प्वाबलम नहीं हो तो आप तो लिए हमने आगे जो sentences रखे हैं वो आपको दिखाते हैं आप इसके एक बार फिर से practice करेगा वीडियो को एक बार और जुरूर देखिएगा ताकि आप पहचान पाएंगे कि कैसे हमारे sentences बन रहे होते हैं क्योंकि ऐसे sentence हमें आगे काम आएंगे तो चली हमारे जो अगला sentence है वही present हमारा simple fence है और हम जो sentences कर रहे हैं इसी तरह के sentences आपको आगे होंबर भी मिलने वाले होगी और हम इजिमार से लेकर करके आप कोने में बैठते हो इसके पहले है वह कोने में है और कोने में बैठता है तो अलग-अलग sentence है वह कोने में बैठने का काम करता है इसलिए हमें अरा main verb से sit हमने use किया है तुम कहां बैठते हो आप कहां बैठते हो why do you sit in the corner क क्यों में को बैठते हो पुछना को why do you sit my friends play very well मेरे friends प्योहरे प्रेंडेंटस ऑच्छा कहलते हैं यहाँ अपर फ्रेंडस हमारे plural है Whose friends play very well? किननके friends अच्छा कहलते हैं? हम पुछना चातेबैरолот nessa account हम रेगा है कि हंने देके दो प्रूशन डो कही घर और से एग काई है आप इस तरह के हैं एक बार कुछते हैं है इस तरह के स्ञेटें आगर हम लोलेगे और यह कहां से क्यालाता है हम इस तरह से पूछ सकते हैं हमारा आख्री सेटेंस है he is careful from deceivers in-market वह बाजार में बॉच के बाजो से साधान रते हैं whom is he careful from in-market किंसे साधान रते हैं अगर कुछना है जैसे हमारे deceivers था इसे वो सावधान रखे हैं, तो हमने पूच्टेस में पूचा है के इन से सावधान रहते हैं, तो हमने जो sentence में deceivers हैं, जिन से वो सावधान रखे हैं, हमने question करके से में उनको हटा लिया है, तो friends, इसी तरह के sentences आप practice करके रहें, इस वीडियो को और इबार देखें, आपके sentences आप समझ पाएंगे किस तरह से आपको भी जो प्रॉब्लम आती है सेंटेस आपके लाइप में होता है वो आप बना पाएंगे हमने आगे आपके लिए होमवर्क रखा है इस वीडियो को आप एक बार रिस्टार्ट करके फिर से देखिएगा आगे हम देखेंगे कि हमने आप वीडियो से हम प्रेजिंट कॉंटियोंस और अगले सेग्मेंट के सुरुबात करेंगे लेकिन आप ध्यान लखें कि इस समय आपके लिए जो सेंटेस है वो इजे मार सेंटेस के मिक्स हो सकते हैं तो आपके स्क्रीन पर जो है दस सेंटेस इस तरह से आग है हमने इनकी के अगले सेंटेस बना पाएं गल एक दो आपको कोई प्राबलम गती है तो आपको सकते हैं यह सुलूशन को बना पा है हम आप के लिए इस तरह के वीडियो बना पाएं हमें आपके लिए बनापाएंगे अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो इस तरह के sentences करना बहुत जो जो कि क्योंकि लाइटिम सबसे अधा problem हमें इसी टेंज में होती है जहाँ पर हमें yes, is, is does not, do not लगाना होता है अचानक हमारे सेख डलतियां हो जाती है जो हमें यूज नहीं करना होता है वो बार बार हो जाती है तो friends आप इनको solution करिए वीडियो के एक बार और देखिए और हमारे साथ सीख करिए हम इंग्ली के साथ में, इंग्ली के साथ में, स्टोरी के साथ में Thanks for watching Keep watching Saral English Guru A step towards English world Subscribe our channel Like and comment Press bell icon So that you can get latest video Share your knowledge with us Make your group larger and better Thanks for watching again Bye Bye